नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएमएम के मंथन शिविर में Hemant Soren ने कार्यकर्ताओं में भरा जोश, कहा हर वक्त लड़ने को रहे तैयार। दिसोम गुरु शिबू सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को राजधानी Ranchi के हरमू स्थित सोहराई भवन में आयोजित जेएमएम केंद्रीय समिति के मंथन शिविर में Hemant Soren ने कार्यकर्ताओं में जोश भरा। वहीं Jharkhand सरकार की 12 अक्टूबर से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम से हर एक लोगों को जोड़ने पर जोर दिया। कार्यकारी अध्यक्ष और राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा है कि ये षड्यंत्रकारी षड्यंत्र करते रहेंगे, लेकिन इनसे घबराना नहीं है। कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए उन्होंने कहा है कि वे हर वक्त लड़ने के लिए तैयार रहें। साथ ही कहा कि राज्य में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का दूसरा चरण शुरू हो रहा है, ध्यान रखें कि इसमें कोई भी व्यक्ति न छूटे। बता दें Hemant Soren ने कार्यकर्ताओं को टास्क भी दिया है। कहा है कि राज्य सरकार की योजनाओं से लोगों को जोड़ने का टास्क कार्यकर्ताओं को दिया गया। पार्टी का मानना है कि इससे लोगों का जुड़ाव भी पार्टी के प्रति होगी। dumka पेट्रोल कांड में युवती की मौत, 10 लाख की सहायता राशि का निर्देश। dumka में एक बार फिर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाने के मामले में पीड़िता की मौत हो गई है। गंभीर रूप से झुलसी पीड़िता को बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर किया गया था। रिम्स लाने के दौरान रास्ते में ही पीड़िता ने दम तोड़ दिया था। रिम्स पहुंचते ही चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इधर पुलिस ने आरोपी राजेश राउत को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पीड़िता के परिजनों ने आरोपी को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग की है। बता दें सीएम Hemant Soren ने इस घटना पर गहरी संवेदना व्यक्त की है। साथ ही मृतक के परिजन को 10 लाख रुपए की सहायता राशि देने का निर्देश अधिकारियों को दिया है। Jharkhand में जल्द होगी पचास हजार शिक्षकों की बहाली। Jharkhand में जल्द ही पचास हजार शिक्षकों की बहाली होगी। वहीं टेट पास शिक्षकों को टीचर बहाली में प्राथमिकता मिलेगी। यह बात राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने धनबाद स्थित मध्य विद्यालय भटमुंडना में निरीक्षण के दौरान कही। साथ ही उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर यह बहाली होगी या नहीं, इस पर शिक्षा मंत्री ने कहा है कि फिलहाल टेट पास लोगों को पहले लिया जाएगा, इसके बाद आगे और लोगों को प्राथमिकता के आधार पर बहाली की जाएगी। उन्होंने कहा है कि सरकार सभी के विकास को लेकर कार्य कर रही है। शिक्षा मंत्री के समक्ष ग्रामीणों ने विद्यालय में व्याप्त भ्रष्टाचार और शिक्षकों द्वारा की जाने वाली अभद्रता, विद्यालय के निकट चल रहे जुआ अड्डा एवं प्रधानाध्यापक की शिकायत की। साथ ही पारा शिक्षक अभिलाषा झा और रेखा कुमारी ने विद्यालय में कमरे की कमी और पानी की समस्या से मंत्री को अवगत कराया।
Ranchi पहुँची भारत और दक्षिण अफ्रीका की टीम। दूसरे वनडे मुकाबले के लिए भारत और दक्षिण अफ्रीका का टीम Ranchi पहुँच गई है। एयरपोर्ट पर क्रिकेट प्रेमियों ने अपने चहेते खिलाड़ियों का शानदार स्वागत किया। बता दें, जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में रविवार 9 अक्टूबर को डे नाइट मुकाबला खेला जाएगा। हालाँकि Ranchi के दर्शकों को मैच के दौरान स्टार खिलाड़ियों को खेलते हुए देखने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि एक टीम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए ऑस्ट्रेलिया जा चुकी है। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर खिलाड़ियों को देखने के लिए फैंस काफ़ी संख्या में जुटे थे। एयरपोर्ट से बस में भरकर खिलाड़ियों को होटल रेडिसन ब्लू लाया गया। होटल के बाहर शिखर धवन की टीम को देखने के लिए पहले से ही फैंस का जमावड़ा लगा था। नौकरी के लिए सरायकेला की उनहत्तर युवतियाँ तमिलनाडु के लिए रवाना। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्रालय की पहल पर शुक्रवार की शाम टाटा नगर रेलवे स्टेशन से बेंगलुरु के लिए सरायकेला खरसावां से चयनित उनहत्तर जनजातीय युवतियों को ट्रेन से रवाना किया गया। इन युवतियों का चयन टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड होसुर तमिलनाडु में हुआ है। बता दें कि इससे पहले भी 27 सितंबर 2022 को Jharkhand की 822 बेटियाँ Ranchi के हटिया रेलवे स्टेशन से तमिलनाडु के लिए रवाना हुई थी। शुक्रवार को उनहत्तर युवतियाँ का दूसरा बैच रवाना हुई है। यह पहला मौका है जब केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्रालय की पहल पर Jharkhand की उन्नीस सौ चौरासी युवतियों को ट्रेनिंग और नौकरी के साथ पढ़ाई के लिए तमिलनाडु के होसुर स्थित टाटा समूह की कंपनी टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में भेजा जा रहा है। यूपी को हराकर सेमीफाइनल में Jharkhand महिला हॉकी टीम। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 के हॉकी प्रतियोगिता में शुक्रवार को Jharkhand महिला हॉकी टीम ने बड़ी जीत दर्ज करते हुए सेमीफाइनल में जगह बना ली है। क्वार्टर फाइनल के खेले गए मैच में उत्तर प्रदेश को छः एक से कड़ी शिरकत देकर Jharkhand की महिला खिलाड़ियों ने बाजी मारी है। बता दें कि गुजरात के राजकोट में 29 सितंबर से छत्तीसवां नेशनल गेम्स चल रहा है, जो 12 अक्टूबर तक चलेगा। Jharkhand महिला हॉकी टीम ने मैच के शुरुआत से ही आक्रामक रुख अख्तियार करते हुए ग्यारहवें मिनट में तेज तरार फॉरवर्ड ब्यूटी डुगडुग ने शानदार फील्ड गोल कर टीम को एक जीरो से बढ़त दिलाई। Ranchi में मैच को लेकर उनतीस डीएसपी सहित 1500 जवानों की तैनाती। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच 9 अक्टूबर को होने वाले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच को देखते हुए Ranchi पुलिस प्रशासन की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। मैदान के अंदर और बाहर की सुरक्षा को लेकर सभी तरह की तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। वहीं Ranchi एयरपोर्ट से लेकर रेडिसन ब्लू होटल और वहां से जेएससीए स्टेडियम तक की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आला अधिकारियों की ओर से सुरक्षा के मद्देनजर अपने अपने अधीनस्थ पदाधिकारियों को विशेष जिम्मेवारी सौंपी गई। बता दें, क्रिकेट मैच में सुरक्षा को लेकर चार आईपीएस की तैनाती होगी। इसकी ओर से सभी स्तर से मॉनिटरिंग की जाएगी। इसके अलावा उनतीस डीएसपी, 500 पुलिस पदाधिकारी सहित 1500 जवानों की तैनाती स्टेडियम से लेकर मुख्य गेट और स्टेडियम के चारों तरफ की जाएगी।
राशन उठाव व वितरण में गड़बड़ी नहीं कर सकेंगे डीलर। राशन उठाव व वितरण में हो रही गड़बड़ी पर अंकुश लगाने को लेकर गुजरात की तर्ज पर Jharkhand में निगरानी रखी जाएगी। इसको लेकर जेएसएफसी की ओर से तैयारी शुरू कर दी गई है। कमांड कंट्रोल सिस्टम स्थापित करने को लेकर निविदा निकाली गई है। दो माह के अंदर प्रक्रिया पूरी कर इसे संचालित करने की योजना बनाई गई है। बता दें, एफसीआई के गोदाम से अनाज उठाव करने वाले ट्रकों में जीपीएस सिस्टम लगाया जाएगा। इसकी रियल टाइम मॉनिटरिंग की जाएगी। इस सिस्टम का अध्ययन करने को लेकर Jharkhand सरकार के अधिकारी गुजरात गए थे। वहां से लौटने के बाद इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंप कर इसे लागू करने का सुझाव दिया था। विभागीय अधिकारियों का कहना है कि इस सिस्टम के लागू होने से काफ़ी हद तक गड़बड़ी पर अंकुश लगाया जा सकता है। जमशेदपुर में हथनी रजनी का मना जन्मदिन। जमशेदपुर के दलमा अभ्यारण्य में हथनी रजनी का बड़े ही धूमधाम से जन्मदिन मनाया गया। जन्मदिन के मौके पर पंद्रह पाउंड का केक काटा गया। इस दौरान बड़ी संख्या में बच्चे भी शामिल थे। बता दें कि यहाँ जन्मदिन किसी व्यक्ति का नहीं बल्कि हथनी रजनी का मनाया गया है। दलमा भ्रमण पर आने जाने वाले लोगों के स्वागत में मकुला कोचा में खड़ी रहने वाली हथनी रजनी का हर साल सात अक्टूबर को जन्मदिन मनाया जाता है। इस साल रजनी बारह साल की हो गई है। दरअसल बारह साल पहले हथनी रजनी शिशु अवस्था में वन विभाग के दलमा रेंज के अधिकारियों को गड्ढे में गिरी घायल स्थिति में मिली थी। झुंड में आए हाथियों को भगाने के लिए ग्रामीणों ने तीर चलाया था। ऑनलाइन टिकट लेने वाले लोग नाराज। Jharkhand की राजधानी Ranchi के जेएससीए स्टेडियम में 9 अक्टूबर को भारत बनाम साउथ अफ्रीका का दूसरा वनडे मैच खेला जाएगा। इसको लेकर टिकट की बिक्री शुरू कर दी गई है। टिकट बिक्री के दूसरे दिन शुक्रवार को ऑफलाइन से ज़्यादा ऑनलाइन टिकट लेने वाले लोगों की भीड़ टिकट काउंटर पर उमड़ पड़ी। जेएससीए स्टेडियम मैनेजमेंट के द्वारा ऑनलाइन टिकट देने के लिए सिर्फ एक काउंटर रखा गया, जिससे लोगों को काफ़ी परेशानी हुई। इससे टिकट लेने वाले लोग काफ़ी नाराज दिखे। Jharkhand के युवा दरोगा वर्दी को कर रहे दागदार। Jharkhand में वर्ष 2018 बैच के युवा दरोगा वर्दी को दागदार कर रहे हैं। सबसे अधिक Ranchi जिला बल में तैनात दरोगा अलग अलग मामलों में फंसे हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो रही है। एसएसपी किशोर कौशल ने कुछ दिन पहले चान्हो के थानेदार विवेकानंद दुबे को अवैध बालू का कारोबार करने के आरोप में सस्पेंड किया था। वहीं लालपुर थाना में पदस्थापित दरोगा मजीद आलम पर हत्या की प्राथमिकी दर्ज है। मजीद के खिलाफ हजारीबाग थाना में प्राथमिकी दर्ज हुई। इस वजह से अभी उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। बता दें, युवा दरोगा युवतियों को शादी का झांसा देकर दुष्कर्म की घटना को भी अंजाम दे रहे हैं। दरोगा पर लगातार दुष्कर्म की प्राथमिकी दर्ज हो रही है।
नौकरानी को प्रताड़ित करने वाली सीमा पात्रा के खिलाफ सुनवाई स्थगित। एससी एसटी एक्ट मामले के विशेष न्यायाधीश मनीष रंजन की अदालत में नौकरानी सुनीता खाखा के साथ मारपीट करने सहित अन्य मामले में आरोपित पूर्व आईएएस अधिकारी की पत्नी सीमा पात्रा की जमानत पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत को बताया गया कि इस मामले में अभी केस डायरी कोर्ट में प्रस्तुत नहीं की गई। इसके बाद अदालत ने मामले की अगली सुनवाई के लिए दो नवंबर की तिथि निर्धारित की। मामले में अभियोजन पक्ष की ओर से वकील प्रदीप चौरसिया ने पक्ष रखा। बता दें कि सीमा पात्रा उक्त आरोप में 31 अगस्त से जेल में है। पीड़िता ने 22 अगस्त को प्रताड़ना के साथ एससी एसटी एक्ट के तहत अरगोड़ा थाना में सीमा पात्रा के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई थी। 12 अक्टूबर को all India railway men's federation का राष्ट्रव्यापी भूख हड़ताल। रेल कर्मचारियों की लंबित मांगों के निस्तारीकरण में हो रही अनावश्यक देरी के खिलाफ all India railway men's federation ने 12 अक्टूबर को राष्ट्रव्यापी भूख हड़ताल का ऐलान कर दिया है। फेडरेशन के इस आंदोलन में देश भर के लाखों कर्मचारी हिस्सा लेंगे। धनबाद में फेडरेशन की इकाई ईस्ट सेंट्रल रेलवे कर्मचारी यूनियन के बैनर तले भूख हड़ताल का आयोजन होगा। बता दें, भूख हड़ताल के माध्यम से रेल कर्मचारी रेलवे पर अपनी मांगों को जल्द पूरा करने का दबाव बनाएँगे। बीएसएल का भारतीय कृत्रिम अंग निगम के साथ समझौता। बीएसएल अपनी सामाजिक निगमित दायित्व के तहत दिव्यांगजनों व वरिष्ठ नागरिकों के लिए 3 दिसंबर 2022 को विश्व विकलांग दिवस के अवसर पर एक मेगा शिविर आयोजित करेगा। इसके लिए बीएसएल ने भारतीय कृत्रिम अंग निगम के साथ समझौता किया है। इस समझौता ज्ञापन के तहत बीएसएल का सीएसआर विभाग भारतीय कृत्रिम अंग निगम के सहयोग से बीएसएल के परिक्षेत्रीय गांवों के जनप्रतिनिधियों द्वारा चिन्हित किए गए दिव्यांगजनों वरिष्ठ नागरिकों के बीच एक करोड़ रुपए के मूल्य के विभिन्न प्रकार के सहायक उपकरणों का वितरण करेगा। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति पर सालखान मुर्मू का पक्ष विपक्ष पर निशाना। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर में पूर्व सांसद सह आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखान मुर्मू ने Jharkhand की Hemant सरकार और विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर राज्य की जनता का बरगलाने का काम कर रही है। वहीं सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर देश के पाँच राज्यों में रेल और सड़क चक्का जाम करने की भी बात कही। कोडरमा में मोबाइल पर गेम खेलने को लेकर दो भाइयों में विवाद में बड़े भाई की हुई मौत। कोडरमा जिला अंतर्गत डोमचांच थाना क्षेत्र के गैठी बांध गाँव स्थित राणा टोला में गुरुवार की देर रात दो नाबालिग भाइयों के बीच मोबाइल पर गेम खेलने को लेकर हुई विवाद में बड़े भाई की मौत हो गई। मृतक की पहचान करण कुमार तेरह वर्षीय पिता पप्पू राणा के रूप में हुई है। घटना के बाद परिजनों ने आनन फानन में करण के शव को दफना दिया, लेकिन शुक्रवार सुबह जब मामला सुर्खियों में आया तो जाँच के लिए पहुँची पुलिस ने जमीन में दफनाए शव को बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल कोडरमा भेज दिया।
Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस, बीडीएस में नामांकन शुरू। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस, बीडीएस तथा बीएचएमएस पाठ्यक्रम में नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इनमें नामांकन के लिए नीट यूजी के प्राप्तांकों के आधार पर राज्य मेधा सूची तैयार होगी। Jharkhand मेधा सूची में शामिल होने के लिए नीट यूजी में उत्तीर्ण तथा निर्धारित योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं। बता दें, पार्षद द्वारा जारी सूचना के अनुसार राज्य मेधा सूची में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन शनिवार यानी 8 अक्टूबर से भरे जाएंगे। गढ़वा में छह वर्षीय बच्ची के साथ दुष्कर्म। Jharkhand के गढ़वा जिले के चिनिया थाना क्षेत्र के गांव में एक छह वर्षीय बच्ची के साथ शादीशुदा युवक द्वारा दुष्कर्म किए जाने का मामला सामने आया है। घटना गुरुवार की शाम की बताई जा रही है। पीड़ित के पिता से प्राप्त आवेदन के आलोक में पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर शुक्रवार को न्यायिक हिरासत में भेज दी है। वहीं पीड़िता का सदर अस्पताल में इलाज के बाद उसे छुट्टी दे दी गई। बच्ची की हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। देवघर सदर अस्पताल में 10 अक्टूबर से बनेगा दिव्यांग प्रमाण पत्र। उप विकास आयुक्त डॉक्टर कुमार ताराचंद्र ने बताया है कि देवघर जिले के सभी दिव्यांग व्यक्ति का प्रमाण पत्र न्यू सदर अस्पताल परिसर में 10 से 15 अक्टूबर तक विशेष कैंप में बनेगा। शुक्रवार को कार्यालय कक्ष में अधिकारियों संग बैठक कर सुरक्षित गांव हमर गांव में इस सूचना का प्रचार करने और जनप्रतिनिधियों की भागीदारी सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा है कि जिनका दिव्यांग प्रमाण पत्र निर्गत है उनका यूआईडी कार्ड के लिए निबंधन होगा, जिसमें आवश्यक कागजातों के साथ दिव्यांग प्रमाण पत्र की आवश्यकता होगी। सर्वजन पेंशन योजना से संबंधित पेंशन फॉर्म भी मिलेगा। जो भी योग्य लाभुक पेंशन के लिए पूर्व में अपने प्रखंड कार्यालय में आवेदन नहीं दिए, वे इस कैंप में आवेदन दे सकते हैं। dumka सांसद ने जिला पुलिस पर उठाए सवाल। भाजपा सांसद सुनील सोरेन ने जरमुंडी में पेट्रोल डालकर जिंदा जलाई गई युवती की मौत पर शोक जताते हुए सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। शुक्रवार को परिसदन में सांसद ने कहा है कि सोरेन परिवार ने शांत dumka को अशांत कर दिया। झामुमो की सरकार में तेजी से अपराध बढ़ रहे हैं। जिला ही नहीं बल्कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह से समाप्त हो चुकी है। करवा चौथ तेरह अक्टूबर को अखंड सुहाग व व्रत करवा चौथ तेरह अक्टूबर गुरुवार को मनाया जाएगा। अखंड सौभाग्य की कामना को लेकर महिलाएं दिन भर निर्जला उपवास रखेगी और शाम में भगवान शिव, माता पार्वती और सिद्धि विनायक की पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना कर अपनी अपनी पति की सुख समृद्धि के लिए कामना करेंगी। बता दें, चांद का दीदार करते हुए चंद्रमा का अर्घ्य अर्पण के साथ करवा चौथ का यह अनुष्ठान पूरा होगा।
ईडी ने कोलकाता के कारोबारी अमित अग्रवाल को किया गिरफ्तार। प्रवर्तन निदेशालय ने कोलकाता के कारोबारी अमित अग्रवाल को शुक्रवार को Ranchi से गिरफ्तार कर लिया है। अमित अग्रवाल को पूछताछ के लिए दस्तावेजों के साथ शुक्रवार को Ranchi ईडी कार्यालय बुलाया गया था, जहां पूछताछ के बाद ईडी ने अमित को गिरफ्तार कर लिया। अब शनिवार को उसे पीएमएलए की विशेष अदालत में पेशकश रिमांड की मांग की जाएगी। मालूम हो कि कोलकाता के कारोबारी अमित अग्रवाल की शिकायत पर कोलकाता पुलिस ने 31 जुलाई 2022 को Jharkhand हाईकोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार को 50 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया था। रिवॉल्वर दिखाकर मुखिया पति का अपहरण। धनबाद जिले का एक वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसमें चार से पाँच लोग बेरहमी से मुखिया पति की पिटाई कर रहे थे। अब इस मामले ने राजनीतिक तूल पकड़ लिया है। इस मामले में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने वीडियो शेयर किया है और ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने ट्वीट में डीजीपी और कोल इंडिया चेयरमैन को टैग कर पिटाई करने वाले आरोपियों पर जल्द से जल्द कार्रवाई करने की मांग की है। cm Hemant ने पेरवा घाघ के विकास के लिए डीसी को दिए निर्देश। पेरवा घाघ जलप्रपात आने वाले Hemant Soren पहले मुख्यमंत्री हैं। बता दें, Hemant Soren गुरुवार को यहां करीब तीन घंटे तक रहे और यहां की खूबसूरत का आनंद लिया। इससे पहले विधायक को छोड़ कोई भी मंत्री या सीएम यहां नहीं आए। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने यहां के पर्यटन मित्रों से नदी किनारे चट्टान पर बैठकर बातचीत भी की। उनके साथ यहां के विकास को लेकर चर्चा की। पर्यटन मित्र जय सिंह ने बताया है कि सीएम से नदी की दूसरी छोर तक जाने के लिए पुल, शौचालय, तोरपा से पेरवा घाट तक अच्छी सड़क बनवाने की मांग रखी गई। इस पर सीएम ने डीसी शशि रंजन को यहां के विकास को लेकर आवश्यक निर्देश दिए। सीएम से बातचीत कर पर्यटक मित्र काफ़ी उत्साहित हैं। राजस्व उप निरीक्षक हड़ताल से राजस्व कार्य ठप। Ranchi जिले के 120 राजस्व उप निरीक्षक ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर शुक्रवार को भी बाईसवें दिन हड़ताल पर रहे, जिससे राजस्व से संबंधित कार्य पूरी तरह से ठप रहा। राजस्व कर्मी शहर अंचल कार्यालय परिसर स्थित धरना स्थल पर बैठे और अन्य दिनों की तरह मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। बता दें, हड़ताल के कारण लंबित मामलों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हड़ताल से सबसे ज़्यादा परेशानी छात्रों को हो रही है। कार्य बाधित रहने से जाति, आवासीय आय दाखिल खारिज, भूमि सीमांकन, ऑनलाइन सुधार, विविध वाद, भूमि हस्तांतरण, Jharkhand राज्य फसल राहत योजना, पीएम किसान योजना एवं अन्य विभिन्न राजस्व कार्य ठप रहा। प्रदर्शन करने वालों में Jharkhand राज्य राजस्व उप निरीक्षक संघ के मुख्य संरक्षण शामिल थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.